नमस्कार, आप सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel jitu Rashoi में। तो मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो पहले जान लेते हैं नाशपाती के कुछ फ़ायदे। तो नाशपाती एक मौसमी फल है। नाशपाती में फाइबर पाए जाते हैं और यह फाइबर की वजह से जो हमारे पाचन तंत्र होते हैं वह मजबूत होता है। ये कब्ज होने से भी छुटकारा इससे मिलेगा। नाशपाती में आयरन की मात्रा अधिक होती है जो हमारे हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है। नाशपाती में विटामिन सी भी पाए जाते हैं जो कई तरह की बीमारी से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है, इसलिए नाशपाती का उपयोग हमें करना चाहिए। तो सबसे पहले नाशपाती के तो अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि इसका इसमें ना ये पाउडर यूज किए जाते हैं, बहुत सारे पाउडर यूज किए जाते हैं, इसलिए अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश करके इसे ऊपर का जो छिलका है उसे निकाल करके साइड कर लेना है। आप नाइफ से भी कर सकते हैं या फिर आपके पास कटर है तो आप कटर से भी कर सकते हैं। लेकिन कटर से होता क्या है कि ईजीली इसे निकल जाता है और नाइफ से थोड़ी सी तो मेहनत लगती है, लेकिन उससे भी आसानी से हो जाता है। तो इसी तरीके से तीनों को एक एक करके मैं इसे फील कर लेना है। ऊपर का कवर है उसे निकाल लेना है छिलके। तो देखिए कितने अच्छे से इजीली हो जा रहा है ना। और नाशपाती तो कच्चे ही खाने का चीज़ है, इसमें बहुत सारे विटामिन होते हैं जो हमारे बॉडी को लाभदायक मिलता है, इससे फ़ायदा मिलता है। तो देखिए यहाँ पे तीनों पील हो गया है, तो इसे कट कर लेना है। और जो अंदर का जो दाना है ना, इसका बीज वो साइड कर लेना है, बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए उस बीज वगैरह। तो एक ज़रूरी बात है कि इसे कट करके पानी में ही डालना है, नहीं तो इधर रखेंगे तो ये काला हो जाता है। इसलिए एक बॉल में पानी रख लेना है और बॉल में ही कटिंग करके इस तरीके से डाल करके रखना है। और पानी में डालने से ये काला नहीं होता है। तो आप ज़रूर कभी भी आप ऐसे जूस बना रहे हैं या फिर कटिंग कर रहे हैं तो आप पानी में ज़रूर डालें। तो देखिए इस तरीके से इसे कटिंग करके और पानी में डाल लेना है। तो ये मेरा हो चुका है। तो इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। अच्छे से वॉश कर लेना है, इसे धो लेना है। और यहाँ पे एक लेना है ग्राइंडिंग जार। देखिए यहाँ पे एक लेना है ग्राइंडिंग जार। इसमें अपने अकॉर्डिंग शुगर डालना है। आप अगर यदि मीठा पसंद करते हैं ज़्यादा तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, कम पसंद है तो आप कम डाल सकते हैं।
और यहाँ पे थोड़ी सी मैं आधा नींबू डाल रही हूँ, आप ग्राइंड करके भी आप डाल सकते हैं, मैं साथ में ही डाल दे रही हूँ। और काला नमक थोड़ी सी, इसका फ्लेवर अच्छा होता है। और साथ में यहाँ पे मैं तुलसी पत्ता डाल रही हूँ, ये सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, तो आप इसे भी ज़रूर डालें। अगर यदि आपके पास पुदीना है हरा वाला तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो इसमें जो कटा हुआ है नाशपाती वो इसमें डाल लेना है पानी से निकाल करके, और यहाँ पानी इसमें डालना है और इसे ग्राइंड कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे ये ग्राइंड हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे ग्राइंड हो चुका है मेरा। तो इसका मैं स्पून के सहायता से मैं दिखाती हूँ। इसमें आप ज़्यादा कम पानी डाल करके पतला या ठीक है तो आप कर सकते हैं। तो इसे एक बॉल में छन्नी के सहायता से इसे छन लेना है। तो इस तरीके से जम जाते हैं तो आप स्पून के सहायता से इसे साइड कर लेना है इस तरीके से, और ये आसानी से फिर छन जाएगा। और जो ये अंदर का भाग होता है ना, जो अंदर का ये सीठा जो बच जाता है उसे स्पून से ऐसे दबा देना है तो ये आसानी से सब निकल जाता है जूस। तो देखिए यहाँ पे तुलसी पत्ता हम डाले थे ना, तो यहाँ पे ग्रीन ग्रीन दिख रहा है जूस, एकदम कलर चेंज हो गया है। यहाँ पे लेना है गिलास और इसे सर्व करना है। तो तुलसी पत्ता डालने से इसका फ्लेवर भी चेंज हो जाता है और पीने में भी टेस्टी लगता है। तो आपके घर में है तो आप ज़रूर डालें। और देखिए यहाँ पे ये हो गया है, तो ऊपर से मैं थोड़ी-थोड़ी नींबू लगा देती हूँ। अगर यदि आपको ज़्यादा पसंद है कि नींबू फिर से डाल के पीना है तो आप इस तरीके से लगा सकते हैं। तो देखिए ये हो गया है, तो इसे सर्व करते हैं। और मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.